दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों आप में से जो हमारे आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस कोर्स के स्टूडेंट्स होंगे वो अभी हाल में जो मार्केट में गिरावट आई है उसके दौरान मुनाफा बनता हुआ पेपर ट्रेडिंग में देख चुके होंगे, ऐसी हमें उम्मीद है। साथ में दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए लेके आते हैं छह छह जबरदस्त खबरें। उसी क्रम में आज हम चर्चा करेंगे कि पाकिस्तानी पिस्सू ने एक बार फिर अमेरिका को डस लिया है। तो भाई साहब Netherlands को भारत ने जबरदस्त एक्सपोर्ट किया है, Egypt में हमें जमीन मिली है, गैस की जो कीमतें हैं वो मोदी सरकार तय करने जा रही है। हर घटनाक्रम आपको प्रभावित करेगा, मजा आएगा पक्के से, इसलिए निश्चिंत होके वीडियो देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों Pakistan में लाख बुराइयां होंगी, लेकिन एक अच्छाई जरूर है कि वो अमेरिका को धोखा देने का मौका नहीं छोड़ता है। देख लीजिए आपके सामने है पाकिस्तानी विदेश मंत्री रूसी दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं। उन्हें रूस से भैया कच्चा तेल petrol चाहिए। अमेरिका सोच रहा था कि वो Pakistan का इस्तेमाल भारत के खिलाफ करेगा, लेकिन यहाँ तो Pakistan ने रूस के खिलाफ अमेरिका का इस्तेमाल करके छोड़ दिया है। इसी बीच दोस्तों कल हमें एक बड़े Pakistan प्रेमी महानुभाव से मिलने का मौका मिला। उनसे हमने कहा कि यार Pakistan की तो बहुत बुरी हालत है। तो बोले अरे हाँ यार हालत बुरी है। बोले क्यों? बोले इसलिए है कि साहब बाढ़ आ गई थी वहां पे, पानी में सब कुछ बह गया। हमने कहा ऐसा सिर्फ बाढ़ के कारण ही Pakistan पे बट्टा चिपका है? बोले हाँ। तो हमने उनसे कहा कि भाई साहब ये क्या है, ये क्या है बताओ आप। दो हजार कारें उन्होंने इंपोर्ट करी हैं, ये कारें भैया जी फ्री में आई हैं का बताओ आप। पॉइंट यह है कि ये जो खबरें हैं ये या तो अखबार में दम तोड़ देंगी या हमारे भारतीय अखबारों में इनको कवर किया जाएगा, टीवी यूट्यूब पर चर्चा होगी, लेकिन इन खबरों में इतनी ताकत नहीं है कि ये उड़ के अमेरिका तक, आईएमएफ तक और यूएन तक पहुंच सकें। क्योंकि भाई साहब भारत जो है Pakistan के खिलाफ जो इंफॉर्मेशन वॉर है उसको भैया अभी भी शिद्दत से नहीं लड़ता है। आप देख लीजिए अखबार ध्यान से, Pakistan रोजाना भारत पर इंफॉर्मेशन अटैक कर रहा है, लेकिन उसके खिलाफ हमारी जवाबी कार्रवाई उतनी मजबूत नहीं है। इसी बीच दोस्तों नेपाल की हालत देख लीजिए, आज इनको सस्ते टमाटर मिल रहे हैं तो इन्हें सस्ते टमाटर बुरे लग रहे हैं। बोले भारत में सब्सिडी बहुत ज्यादा दी जाती है, हमारे यहाँ टमाटर के किसानों को नुकसान हो गया, आज सस्ते टमाटर इनको बुरे लग रहे हैं। कल जब टमाटर महंगे हो जाएंगे गर्मियों में तब भी ये भारत को दोष देंगे कि भारत जो है महंगे टमाटर बेच रहा है हमें। मतलब चित्त भी इनकी पट्ट भी इनकी, सस्ते टमाटर मिले या महंगे टमाटर मिले, इन्होंने भैया जी भारत को रेत का बोरा समझ लिया है, आते जाते लात मारते रहते हैं। दिक्कत नेपाल की इसी प्रवृत्ति में है कि ये लाखों करोड़ों की भारत को बिजली बेचते हैं, जरूरत पड़ने पर ये बिजली खरीदते भी हैं, लेकिन जब जो है दोष देने का मौका आता है तो इन्हें अच्छी नहीं याद नहीं आता, तब ये केवल भारत को ही गालियां देने के लिए याद करते हैं। इसी बीच दोस्तों हमने तो बार बार कहा हुआ है कि भाई साहब हमारे देश में गैस का उत्पादन बढ़े उसके लिए आपने गैस उत्पादक कंपनियों को प्रॉफिट कमाने देना चाहिए। अब दोस्तों आप स्वयं देख लीजिए कितनी दयनीय हालत थी कि ओएनजीसी की प्रोडक्शन कॉस्ट नहीं निकलती थी, घाटे में ओएनजीसी हमारे देश में गैस का उत्पादन करती थी। अब अगर कोई व्यक्ति ओएनजीसी से अपेक्षा करता है कि ओएनजीसी प्रोडक्शन नहीं बढ़ा रही है, तो इसमें ओएनजीसी का निकम्मापन नहीं है, इसमें उस आदमी की बेवकूफी छुपी हुई है, वो उल्लू है। आप दुनिया भर से महंगे से महंगे दाम पर कच्चा तेल और गैस खरीद लेंगे, लेकिन अपने देश की कंपनी को प्रॉफिट नहीं कमाने देंगे। ऐसे कैसे भाई साहब? तो मोदी जी इसी परिपाटी को बदल रही है, कंपनियों को वाजिब दाम मिले, अगर मिलेगा तो इस पैसे का इस्तेमाल करके जो वो प्रॉफिट कमाएंगी वो भारत में ही कच्चे तेल और गैस का दोहन करेंगी, हमारा अपना उत्पादन बढ़ेगा यदि हम अपने देश के कच्चे तेल और गैस के उत्पादन को प्रॉफिटेबल बनाएंगे। इतनी छोटी सी चीज है भाई साहब, लेकिन समझाने में पचहत्तर साल लग गए भाई साहब। देखो आप इसी बीच दोस्तों आप स्वयं देख लीजिए, Netherlands बन गया है भारत का गेटवे पूरे Europe के लिए। भारत लपक के पेट्रोल एक्सपोर्ट कर रहा है Netherlands को और Netherlands से पूरे Europe में बेच रहा है। और अपन तो भैया जी पहले ही चर्चा करे बैठे हैं कि भारत बन चुका है रूसी रिफाइनरी। रूसी कच्चे तेल को Netherlands के रास्ते पूरे Europe में बेचा जाता रहना चाहिए। Netherlands के साथ तो एक अच्छी बात यह भी है, जो व्यापार होता है उसमें हमें सरप्लस होता है, हमें लाभ होता है, तो ऐसा धंधा क्यों ना कीजिए, बढ़ाया जाना चाहिए भाई साहब। इसी बीच अभी दो तीन दिन पहले तो Egypt के राष्ट्र नेता आए थे, वो कह रहे थे साहब भारत से कि निवेश बढ़ाओ। तो मोदी जी ने कहा कि भैया जी पॉइंट जा है कि निवेश विवेश तो बढ़ जाएगा, पहले तुम जमीन दो। अगर भैया ठौर ठिकाना ढिया नहीं होगा तो हम कहाँ फैक्ट्री लगाएंगे। तो Egypt ने कहा भाई साहब सबसे प्राइम प्रॉपर्टी सुएज नहर के ऊपर हम बना रहे हैं special economic zone, वहां जितनी जमीन मांगो उतनी ले लो, बस आप फैक्ट्री लगाओ। तो भाई साहब मोदी ने कहा नेकी और पूछ पूछ दे दो जमीन, लगा देंगे फैक्ट्री। सुएज कैनाल जिससे दुनिया का अधिकतर कारोबार गुजरता है, अगर वहां भारत बैठ जाएगा तो हमारा वर्तमान नहीं आगामी भविष्य हमेशा के लिए सुरक्षित हो जाएगा, भले ही हमारी प्रेजेंस आर्थिक हो, वही काफी है भाई साहब, सैन्य की तो जरूरत नहीं पड़ेगी अपन को। इसी बीच दोस्तों यदि आप शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं तो आप गौर फरमाइए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स में, जिसमें हम सिखा रहे हैं टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की कलाएं। और यदि आपको शेयर मार्केट में गिरावट से मुनाफा कमाना है तो आप फोकस कीजिए आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स के ऊपर। जिस कोर्स में आपकी श्रद्धा है ज्वाइन कर लीजिए, लिंक दी गई है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। धन्यवाद, जय श्री राम।